हेलो इन्वेस्टर्स, मार्केट से एक से बढ़कर एक बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है एंड सारी की सारी अपडेट्स एकदम लेटेस्ट हैं। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को PFC यानी कि पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन और BEL यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ में टोटल में आठ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है सेंचुरी एनका लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में सैटरडे के सेशन पे हमें लगभग फ्लैट क्लोजिंग देखने को मिली थी। टू बी प्रिसाइज 0.17% के पॉजिटिव नोट के ऊपर में कंपनी का शेयर क्लोज हुआ था। कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 602 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो सेंचुरी एनका लिमिटेड ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टेन रुपीस का, जो कि डेफिनेटली एक काफ़ी अच्छा डिविडेंड बन जाता है। अगर आप डिविडेंड वैल्यू को सिंपली कंपनी के शेयर के प्राइस के साथ में कंपेयर करेंगे, आपको भी खुद ब खुद पता लग जाएगा कि एक अच्छा डिविडेंड यहाँ पे अनाउंस किया गया है। रही बात इसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट की, तो वो अभी फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है we guard industries limited. इस कंपनी के शेयर के ऊपर में सैटरडे के सेशन पे, जो कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन था, लगभग दो परसेंट का करेक्शन हमें देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था थ्री हंड्रेड सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो we guard industries ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन पॉइंट फोर जीरो रुपीज़ का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में एक रुपये चालीस पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी फिलहाल अपकमिंग में है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है इन्फोएज इंडिया लिमिटेड। नौकरी डॉट कॉम से भी आपने इनका नाम सुना होगा। बाय the way, company का जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन का क्लोजिंग प्राइस था वो six thousand two hundred and twelve rupees का था और लगभग छः परसेंट की तेज़ी जो है कंपनी के शेयर पे हमें देखने को मिली थी, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से काफ़ी अच्छा मोमेंटम है। कंपनी की अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है ट्वेल्व रुपीज़ का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में बारह रुपये का डिविडेंड दिया जाएगा। ये डिविडेंड वैल्यू आप कह सकते हैं ठीक ठीक सा ये ज़्यादा कुछ खास डिविडेंड अनाउंस नहीं किया गया। और बाकी इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट जो है अभी फिलहाल अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा, तो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ओरियन प्रो सॉल्यूशंस लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में सैटरडे के सेशन पे हमें लगभग साढ़े चार परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी, जो कि डेफिनेटली एक अच्छा खासा करेक्शन है। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था two thousand four hundred and forty five rupees का था। इस कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की हम बात करें तो ओरियन प्रो सॉल्यूशंस ने जो है यहाँ पे stock Bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से। इसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। इन शॉर्ट आप लोग ये भी कह सकते हैं आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हों वो सभी के सभी यहाँ पे डबल हो जाएंगे, because आपके पास में जितने भी शेयर्स होंगे उतने ही शेयर्स का आपको Bonus दिया जाएगा। एंड इस Bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो भी अभी फिलहाल अपकमिंग में है, तो जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा प्लीज़। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है कामधेनु वेंचर्स लिमिटेड। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में सैटरडे के सेशन पे हम लोगों को तीन परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वन हंड्रेड एंड सेवेंटी थ्री rupees का था। इस कंपनी की अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो कामधेनु वेंचर्स ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर चाहे आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पाँच पाँच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो फोर्टीन्थ ऑफ जून यानी कि चौदह जून की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है PFC यानी कि पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन। अब जो सैटरडे का लास्ट ट्रेडिंग सेशन था उसके अंदर पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन के शेयर पे हम लोगों को दो परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था फोर हंड्रेड एंड सिक्सटी फोर rupees का था। अब पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की तरफ से एक काफ़ी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे फाइव पैसा करके एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am damn sure आप लोगों ने फाइव पैसा का नाम तो डेफिनेटली सुना होगा। अब फाइव पैसा ने जो है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट दिया गया है वो फोर हंड्रेड एंड नाइन्टी रुपीज़ का दिया है। तो लगभग फोर सिक्सटी फोर रुपीज़ से लेकर के फोर नाइन्टी रुपीज़ तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे फाइव पैसा एक्सपेक्ट करके चल रहा है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन के शेयर के ऊपर में। और साथ ही साथ में फाइव पैसा ने जो है यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि फोर हंड्रेड एंड फोर्टी रुपीज़ का रहेगा। तो चार सौ चालीस रुपये का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है फाइव पैसा ने पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन के शेयर के ऊपर में प्रोवाइड किया है।
अब PFC जो है एक पीएसयू यूनिट है, यानी कि गवर्नमेंट बैक्ड कंपनी है, तो यहाँ पे इन्वेस्टर का सपोर्ट और गवर्नमेंट का सपोर्ट भी हमेशा बना रहता है। और कहीं ना कहीं देखा जाए PFC फंडामेंटली और फाइनेंशियली तो स्ट्रांग है ही है, साथ ही साथ में ऑन चार्ट्स भी कंपनी का शेयर काफ़ी ज़्यादा अच्छे ट्रेंड के अंदर में मूव कर रहा है। और ये जो फोर हंड्रेड नाइन्टी रुपीज़ का टारगेट है, डेफिनेटली एक काफ़ी छोटा टारगेट है जो कि आपको दो से तीन दिन के अंदर में भी अचीव होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो डेफिनेटली अगर आप लोग चाहें तो पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हो। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो ये भी एक पीएसयू यूनिट ही है, कंपनी का नाम है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड यानी कि BEL। इस कंपनी के शेयर के ऊपर में सैटरडे के सेशन पे हमें लगभग नौ परसेंट की तेज़ी देखने को मिली, जो कि डेफिनेटली एक ही ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा धमाकेदार रैली है। कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था टू हंड्रेड एंड फिफ्टी नाइन रुपीज़ का था। अब BEL की तरफ से भी एक काफ़ी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली अगेन फाइव पैसा, जो कि एक काफ़ी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, इन्होंने यहाँ पे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के शेयर के ऊपर में भी बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट दिया गया है वो टू हंड्रेड एंड एट्टी रुपीज़ का दिया है। तो लगभग टू हंड्रेड एंड फिफ्टी नाइन रुपीज़ से लेकर के टू हंड्रेड एट्टी रुपीज़ तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे फाइव पैसा एक्सपेक्ट करके चल रहा है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के शेयर के अंदर में। अब यहाँ पे फाइव पैसा ने कोई स्टॉप लॉस तो रिकमेंड नहीं किया है, बट एक दो सौ साठ से लेके दो सौ अस्सी रुपये तक का जो मोमेंटम है वो कहीं ना कहीं फाइव पैसा इंडिकेट करता हुआ देखने को मिल रहा है। अब काफ़ी हाई पॉसिबिलिटीज़ बन सकती हैं कि जो अगला ट्रेडिंग सेशन है यानी कि कल का दिन, ट्यूसडे के दिन, उस दिन हमें जो है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के शेयर में थोड़ा बहुत और अपसाइड मोमेंटम देखने को मिल जाए अगर ऑल ओवर मार्केट से यहाँ पे एक पॉजिटिव ट्रेंड के अंदर में मूव करते हैं। और रही बात टू हंड्रेड एंड एटी रुपीज़ के टारगेट की, तो ये टारगेट भी हो सकता है इसी वीक के अंदर में आप लोगों को अचीव होता हुआ देखने को मिल जाए। बाकी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स भी फंडामेंटली फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है और साथ ही साथ में पीएसयू यूनिट होने की वजह से गवर्नमेंट का सपोर्ट और इन्वेस्टर का ट्रस्ट यहाँ पे बना रहता है। डेफिनेटली आप लोगों को भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के शेयर के ऊपर में भी आपकी नज़र बना के रखनी चाहिए। ऑल ओवर कंपनी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अ, बाकी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड और पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन दोनों कंपनीज के शेयर्स को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। एंड इन दोनों के ही अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही आठ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, FinoMedia By Aarush YouTube channel को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, because ऐसे वीडियोस मैं आप लोगों के लिए डेली बेसिस पे लेकर के आता रहता हूं। तो चलिए अब मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर। Till then bye.